वीडियो आरिफ के देखे होंगे, आरिफ सारस की तमाम दोस्ती के बारे में आपने वीडियो देखे होंगे। आज हम मऊ जनपद के घोसी जगह है सर, घोसी है ना, ये घोसी है, और यहाँ के राम समुझ यादव जी की कहानी आपके सामने ला रहे हैं। आ, किसान हैं, वस्तुतः किसान हैं, लेकिन किसानी के दौर के बीच एक सारस से दोस्ती हो जाती है। इनकी दोस्ती बहुत सालों से चलती है और आज ये देखिए किस तरीके से पूरे मऊ क्षेत्र में ये चर्चा का विषय बना हुआ है कि वाकई में फिर से आरिफ और सारस की दोस्ती एक बार फिर यहाँ दिखाई जा रही है। सबसे पहले आपसे बात कर लेते हैं। ये राम समूज यादव जी हैं और ख़ासकर आजकल बड़े ट्रेंडिंग में चल रहे हैं क्योंकि लगातार आपके वीडियो सोशल मीडिया पे मिल जा रहे हैं। थोड़ी दिन पहले आरिफ और सारस की बात चली थी, तब से तमाम वीडियोस लोगों के वायरल हो रहे हैं, कहीं सारस का दिखाया जा रहा है, लेकिन आपसे कैसे दोस्ती हो गई ये बता दीजिए सर।
खेत की तरफ़ जा रहे थे।
अच्छा।
ये कहीं से भूल के या चाहे अपने जोड़े के साथ आ रहा था, छूट के बहक के कहीं से चला आया और इसको भूख भूख लगी थी।
सही सर। हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
इसको हमने पानी वानी पिलाया, खाना वाना खिलाया।
अच्छा। हम्म हम्म।
उसके बाद हम वहीं छोड़ दिए।
अच्छा।
छोड़ने के बाद एक दो दिन बाद हम गए तो इसको फिर देखे हमने खाना वाना खिलाया, भोजन वोजन, दाल चावल खाता है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और फिर हम प्रयास किए कि चला जाए,
अच्छा।
लेकिन जाता नहीं है।
हाँ
अक्सर गाँव में ही लोग रहता है और हम प्रयास करते हैं कि चला जाए चला जाए।
हाँ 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 हाँ। ये चला जाए। अच्छा, ये कितने दिन पहले की बात है?
अब लगभग लगभग सात आठ दस महीने हो गया।
सात आठ दस महीने हो गए, माने आरिफ और सारस से पहले की ये दोस्ती है।
पहले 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 बस किसी भी बच्चे से पूछेंगे तो बता देंगे ज़्यादा।
अच्छा, पहले से है। अचानक लोगों को कैसे पता चला कि अरे मतलब एक राम समुझ जी भी हैं आरिफ की तरह?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। एक दिन एक दिन हम लोग बैठे तो उसी तरीके से एक वीडियो बन गया और डाल दिए।
सोशल मीडिया पे सबसे पहले कैसे पता चला? अच्छा अच्छा, डाल दिए बस।
बस।
अपने फेसबुक पे डाले थे?
हाँ अपने इंस्टाग्राम पे डाल दिए थे।
अच्छा, अपने इंस्टाग्राम पे डाल दिए, फिर किसी ने देखा, फिर वहां से?
बस बस वही एक कहानी है।
अच्छा अच्छा, तो अभी क्या कितने दिन से है तकरीबन ये सारस?
उसको लोग फॉलो करने लगे। अरे हो गया आठ दस महीने। अब बहुत बहुत दूर नहीं जाता, इतने ही दूर में रहता है।
आठ दस महीने हो गए। इतने दूर में रहता है, कहीं ना कहीं आपसे प्रेम एकदम कह सकते हैं, जो भी कह लीजिए।
अब जो भी कह लीजिए, सबसे बच्चों से भी प्रेम है।
अच्छा, बच्चे भी यहाँ पे कहीं ना कहीं चले जाते हैं?
अरे देख, किसी भी बच्चों के साथ अभी बुलाएँगे, चले जाएँगे।
अच्छा, बच्चे भी बुला लेते चले जाते हैं।
हाँ।
ये देखिए, ये सारस है और ये वही सारस है, सारे लोगों से लगाव है।
सारे लोगों से लगाव है। बच्चे हों, लड़के हों, नौजवान हों, सारे लोगों से लगाव है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हाँ सारे लोगों को।
अच्छा, अभी तक वन विभाग ने संपर्क नहीं किया, ऐसे नहीं, क्योंकि कोई भी आदमी ट्रेंडिंग जब होता है तो उसके सारस पे संकट आ जाता है।
नहीं नहीं, अभी नहीं अभी। आपका सही सवाल है।
जी जी जी,
जब मामला उछलता है हाईलाइट होता है तो लोग उसको करते हैं।
ये करते हैं। हाँ, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं है, अभी तक।
ऐसा नहीं है हो सकता है हो सकता है।
हम्म हम्म। हाँ, हो सकता है, लेकिन भगवान आपके सारस की इस जोड़ी को सलामत रखे और ऐसे ही ये सारस लोगों के बीच कहीं ना कहीं ऐसे मौजूद रहे, ऐसे करते रहे।
युवाओं की पसंद, युवाओं की बहार। अच्छी बॉडी बनेगी शानदार। आपके हाटा बाजार में। जिम नहीं है ये, द जिम है।
ठीक है सर, तो आज बहुत बहुत धन्यवाद, आपके वीडियोस हमें देखे बहुत अच्छा लगा आपसे भी।
आपको भी बहुत बहुत
तो ये थे राम समुझ यादव जी जो लगातार अपनी बातों को लेकर अडिग थे। इन्होंने साफ कहा कि पता नहीं भैया, ऐसे ही रास्ते में आ रहा था तो ऐसे हो गया। तमाम सी चीज़ें आपको वीडियो में देखने को मिलती हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल आपसे छोड़ देते हैं, वाकई में हमने पेड़ों को काटा, वाकई में हमने लोगों की या कहा जाए जानवरों की जगहें का पे कब्जा किया और आज ऐसी स्थिति बन गई है कि ये सारस जो आपको दिख रहा है वो कहीं ना कहीं अपना स्थान ढूंढता ढूंढता आज आम आदमी के बीच जाके खड़ा हो गया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। और हाँ, एक सवाल मेरा है ही कि हमारे प्रकृति के साथ ये हो क्या रहा है। आप गोरखपुर दस्तक देख रहे हैं और कैमरे के पीछे अजय हैं। आप लगातार वीडियो में बने रहिएगा, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका भी।
आपको भी बहुत बहुत।
चलिए।